कनड़ा के प्रधानमंत्री जस्टिन टूडो और उनकी पत्नी सोफी अलग हो रहे हैं दो अगस्त बुद्धवार को पी एम आफिस की तरफ से ये बयान जारी कर बताया गया कि अलग होने के लिए दोनों ने कानूनी समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं यानि कि दोनों की 18 साल की शादी का अंत होने जा रहा है दोनों ने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किये गए बयानों में कहा कि उन्होंने कई सार्थक और कठिन बातचीत के बाद ये फैसला लिया है कैनड़ा प्रधानमंत्री कारेले के बयान में ये भी कहा गया कि दोनों ने कानूनी समझोते पर हस्ताक्षर किये दरसल दोनों की शादी 2005 में हुई थी उनके तीन बच्चे हैं इनमें 15 साल की जेवियर, 14 साल की एला ग्रेस और 9 साल के हेडरिन शामिल है पीमो आफिस के बयान में कहा गया है वे एक करीबी परिवार बने हुए है और सोफी और प्रधान मंतरी अपने बच्चों को एक सुरक्षित प्रेम पूर्वग और सयोग आत्मक महौल में पालने पर ध्यान के इंद्रित कर रहे हैं अगले सब्ता से परिवार छुटियों पर एक साथ रहेगा बता दें जस्टिन पियरे, जेम्स टूडो एक कैनेडियाई राजनेता और पूर्व शिक्षक हैं जो नौमबर 2015 में कैनेडा के 23 में परधान मंतरी बने वे अप्रेल 2013 में लिबरल पार्टी के नेता हैं टूडो कैनेडा के इतिहास में जोकलार के बाद दूसरे सबसे कम उम्र के प्रधान मंतरी हैं उनके पिता पियरे टूडो भी कनाडा के प्रधान मंतरी थे पियरे और जस्टिन कनाडा के प्रधान मंतरी बनने वाले पिता पुत्र की पहली जोड़ी है उनके कारेकाल में उनकी गोपनियता का सम्मान करने का अनुरोध किया है पद पर रहते हुए अलग होने की घोशना करने वाले टूडो दूसरे प्रधानमंत्री है उनके पिता पिएरे टूडो ने 1989 में अपनी पतनी मार्गेट से अलग होए थे और 1984 में दोनों ने तलाक ले लिया था जस्टिन टूडो ने साल 2005 में सोफी से शादी की थी जस्टिन ने 1994 में मैग्यल विश्विद्धाले से साहित में इस नातक की डिगरी प्राप्त की फिर 1998 में ब्रिटिश कोलंबिया विश्विद्धाले से आगे की पढ़ाई पूरी की उसके बाद उन्होंने वैंकूबर में मातमिक विद्धाले स्तर पर फ्रेंच सीखी और मैट्स और नातक पढ़ाया 2006 में उन्हें यूथ, रिनीवल और लेबरल पार्टी के टास्क फोर्स के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया